नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में खून का प्यासा होना मुहावरे के बारे में जानकारी हासिल करने वाले हैं। मतलब खून का प्यासा होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है और मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किस तरह से किया जा सकता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में आपको अच्छी तरह से समझाने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि खून का प्यासा होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। तो दोस्तों, खून का प्यासा होना मुहावरे का अर्थ होता है जान का दुश्मन होना या फिर कट्टर शत्रु होना। यानी जान का दुश्मन होना यह भी इस मुहावरे का अर्थ है और कट्टर शत्रु होना भी इसी मुहावरे का अर्थ है। जैसे आजकल भारत के अंदर कांग्रेस और बीजेपी एक दूसरे के कट्टर शत्रु हैं। यदि कोई आपसे बहुत बड़ी दुश्मनी रखता है या आपको मारने की इच्छा रखता है तो उसके लिए यह शब्द प्रयुक्त किया जाता है। खून का प्यासा होने का सीधा और साधारण अर्थ यही है कि जब कोई किसी को मारने की फिराक में होता है या उसका कुछ बड़ा नुकसान करने की फिराक में है तो ऐसे व्यक्ति के लिए यह कहा जाता है कि वह खून का प्यासा है। एक शेर हिरण की खून का प्यासा है क्योंकि वह उसे मार देना चाहता है। इसी प्रकार से खून के प्यासे लोगों से सावधानी भी रखनी चाहिए, क्योंकि जो लोग खून के प्यासे होते हैं वो कभी भी किसी के भले बुरे की सोच नहीं रखते हैं। वे उस जानवर से भी भयानक हो जाते हैं जो अपना पेट भरने के लिए शिकार करता है और पेट भरने के बाद वहां से चला जाता है। तो इस तरह से दोस्तों, खून का प्यासा होना मुहावरे का सीधा सा अर्थ जान का दुश्मन होना या फिर कट्टर शत्रु होना होता है। इसके अलावा दोस्तों, खून का प्यासा होना मुहावरे का वाक्य में प्रयोग भी कर लेते हैं, जो कुछ इस तरह से होंगे। आज भाई भाई का ही खून का प्यासा बना हुआ है। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, कृष्ण जी ने कहा कि कलयुग के अंदर एक इंसान दूसरे इंसान के ही खून का प्यासा हो जाएंगे। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, आपको मोहन से सावधान रहना चाहिए क्योंकि वह आपके खून का प्यासा है। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, कल मोहल्ले में राजा और अमेज लड़ने लगी, पता नहीं क्या बात हो गई, अब सुनने को आ रहा है कि राजा अमेज का खून का प्यासा बना हुआ है। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, जब इंसान का विवेक नष्ट हो जाता है तो वह एक दूसरे इंसान का खून का प्यासा बन जाता है। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, भूखे शेर और खून के प्यासे इंसान से संभल कर रहना चाहिए क्योंकि दोनों का कोई भरोसा नहीं होता है कि कब क्या कर दे। तो इस तरह से दोस्तों, खून का प्यासा होना मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, इस वीडियो में हमने खून का प्यासा होना मुहावरे को अच्छी तरह से समझाने का प्रयास किया है। तो आशा करते हैं कि आपको मुहावरा अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा।
अगर आपको वीडियो जरा सा भी पसंद आया हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो समय समय पर प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को दबा दें। अंत में आप कुछ प्रश्न पूछ सकते हैं, जैसे मुहावरों से रिलेटेड, हम उसका उत्तर भी समय पर देने की कोशिश करेंगे।